तो दोस्तों, मैं आपके सामने लेकर आया हूँ कॉन्स्टिट्यूशन, जो कि पॉलिटी का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ये आपका SSC, BPSC, UPSC जो भी आप कंपटीशन की तैयारी करते हैं उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और आपको ये वीडियो The Knowledge Hub पे मिलेगा। The Knowledge Hub पे मैं अपलोड करता हूँ आपके लिए फ्री में सारे कॉम्पिटिशन लेवल्स के वीडियोस। तो कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब क्या है? संविधान, हिंदी में कहते हैं संविधान। और कॉन्स्टिट्यूशन का जो लिटरल मीनिंग होता है वो है एस्टेब्लिशमेंट। कॉन्स्टिट्यूशन का लिटरल मीनिंग है एस्टेब्लिशमेंट, स्थापित करना। किस चीज़ को स्थापित करना? तो भारत में सरकारी व्यवस्था को, सरकारी तंत्र को, लोकतांत्रिक व्यवस्था को स्थापित करना, राइट। डेमोक्रेटिक सिस्टम को एस्टेब्लिश कौन करता है इंडिया में? तो कॉन्स्टिट्यूशन। किसके द्वारा बनाया गया, किसके द्वारा स्थापित किया गया ये? तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का गठन किया गया था नाइन्थ दिसंबर 1946 को। तो नाइन्थ दिसंबर 1946 से लेकर 26 नवंबर 1949 तक इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन बना है, जिसमें कि टोटल टाइम कितना लगा? तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि टोटल टाइम कितना लगा भारत के संविधान या कॉन्स्टिट्यूशन को बनने में, तो it took 2 years 11 months और 18 डेज। किसके रिकमेंडेशन के आधार पे भारत में कॉन्स्टिट्यूशन बना है? तो कैबिनेट मिशन प्लान, ये हिस्ट्री में भी हम लोग पढ़ते हैं कि कैबिनेट मिशन प्लान आया था। तो कैबिनेट मिशन प्लान 1946 में आया था, उसके तहत भारत में कॉन्स्टिट्यूशन का निर्माण हुआ है। तो भारत में के कॉन्स्टिट्यूशन के गुण क्या है, फीचर्स क्या है? तो भारत का constitution lengthiest in the world है, सबसे बड़ा कॉन्स्टिट्यूशन और सबसे बल्किएस्ट कॉन्स्टिट्यूशन कहाँ का है? इंडिया का है। बेस्ड ऑन अदर कॉन्स्टिट्यूशंस, मतलब डिफरेंट डिफरेंट जो प्रोविजंस हैं भारत के कॉन्स्टिट्यूशन में वो अलग-अलग जगहों से लिए गए हैं। फॉर एग्जांपल आयरलैंड से directive principles of state policy, सरकार के नीति निर्देशक तत्व, फंडामेंटल राइट्स या मौलिक अधिकार, ये यूएसए से लिया गया है। इमरजेंसी प्रोविजंस के दौरान जो पावर्स हटा दिए जाते हैं, फंडामेंटल राइट्स हटा दिए जाते हैं, वो जर्मनी से लिया गया है। साथ अब नेक्स्ट है कि रिजिड और फ्लेक्सिबल दोनों ही है हमारा संविधान। तो इसका मतलब क्या है कि भारत का संविधान में कुछ प्रोविजंस ऐसे हैं जिसको चेंज नहीं किया जा सकता है। मतलब क्या है कि भारत का संविधान बदला नहीं जा सकता है। हाँ, उसमें कुछ संशोधन किए जा सकते हैं, कुछ अमेंडमेंट किए जा सकते हैं। That's why it is called flexible also. तो रिजिड और फ्लेक्सिबल दोनों ही है। फेडरल कैरेक्टरिस्टिक्स मतलब क्या है, भारत के संविधान को में जो पावर का डिस्ट्रीब्यूशन है वो दो लेवल पे, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लेवल पर डिवाइडेड है। मतलब क्या है कि एग्जीक्यूटिव अलग काम करता है, जुडिशरी अलग काम करता है, लेजिस्लेटिव अलग काम करता है। तो that power is called horizontal, ठीक है। और क्षैतिज रूप में उसका बंटवारा हुआ है। और वर्टिकल रूप में जो बंटवारा है वो जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट और state government, supreme court, high court, ये वर्टिकल लेवल पे उसका बंटवारा हुआ है। तो नेक्स्ट है सिंगल सिटीजनशिप, मतलब भा-, पूरे भारत में केवल एक ही सिटीजनशिप होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर यूएस की बात करें तो उसमें वहाँ डुअल सिटीजनशिप है, मतलब दो नागरिकता होती है, दोहरी नागरिकता होती है, स्टेट का अलग और सेंटर का अलग। तो यहाँ पे भारत में ऐसा नहीं है, सिंगल सिटीजनशिप है। Single constitution for whole country, पूरे भारत के लिए एकमात्र संविधान है, पूरे भारत के लिए एकमात्र, कोई स्टेट का अलग से कॉन्स्टिट्यूशन की बात नहीं है। पहले जम्मू कश्मीर का था भी, एक एक्सेप्शन था, लेकिन अब वो भी हट चुका है। नेक्स्ट है बाई कैमरल लेजिस्लेचर, मतलब क्या है कि आप स्टेट लेवल पे और सेंट्रल लेवल पे देखेंगे, मेनली सेंट्रल लेवल पे जो पार्लियामेंट है हमारा वो दो हाउस वाला है, एक है लोकसभा जिसको हाउस ऑफ पीपल कहते हैं और दूसरा है राज्यसभा जिसको हम हाउस काउंसिल ऑफ स्टेट्स कहते हैं, काउंसिल ऑफ स्टेट्स कहते हैं, ठीक है। हाउस ऑफ एल्डर्स भी कहा जाता है, अलग-अलग जगह पे इसका अलग-अलग नाम भी है। नेक्स्ट है कि कॉन्स्टिट्यूशन में है क्या, भारत के संविधान में क्या-क्या है। तो भारत के संविधान में चैप्टर्स हैं, अध्याय है, उसको हम भाग कहते हैं, पार्ट कहते हैं, राइट। तो भारत के संविधान में जो संविधान बन के तैयार हुआ था उस समय 22 थे क्या भाग, अभी क्या है, कितने हैं, तो अभी 25 हैं टोटल। जब भारत का संविधान बनकर तैयार हुआ था तो कुल अनुसूची की संख्या थी 8 और अब कितनी है, 12। तो ऐसे क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं कि भारत के संविधान में कितने नंबर ऑफ शेड्यूल्स हैं। नेक्स्ट है आर्टिकल। तो आर्टिकल जैसे मैंने आप, आपको कहा कि अमेंडमेंट हो सकता है, संशोधन हो सकता है, तो ओरिजिनली आर्टिकल की संख्या थी 395 और अब आर्टिकल बढ़ के कितना हो गया है, 448। हालांकि एग्जैक्ट आर्टिकल का आपसे नहीं पूछेगा क्योंकि हर संशोधन के बाद कुछ आर्टिकल्स डिलीट होते हैं, कुछ आर्टिकल्स उसमें ऐड होते हैं, तो ये आपसे जनरली नहीं पूछता है। हाँ, ये जरूर पूछ सकता है कि कितने थे टोटल, तो 395। जो नेक्स्ट है कि मैं पार्ट के बारे में जो भी इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं उसको डिस्कस कर रहा हूं जहां से क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो पार्ट वन में क्या है संविधान की, मतलब चैप्टर वन में क्या है, तो the union and its territory, संघ और इसके शासित क्षेत्र हैं, ठीक है। इसमें कौन से आर्टिकल्स हैं, तो आर्टिकल वन से लेकर आर्टिकल फोर तक इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट वन है। पार्ट टू में है सिटीजनशिप, नागरिकता, ये आर्टिकल नंबर फाइव से इलेवन है। तीसरा है फंडामेंटल राइट्स, मौलिक अधिकार, ये आर्टिकल ट्वेल्व से लेकर आर्टिकल थर्टी फाइव तक है। जो पार्ट फोर है वो है directive principles of state policy, सरकार के नीति निर्देशक तत्व, ये आर्टिकल थर्टी सिक्स से लेकर फिफ्टी वन है। उसके बाद जो पार्ट फोर वन है इसको बाद में ऐड किया गया है, इसको ऐड किया गया है बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1976 से, जिसको फंडामेंटल ड्यूटीज कहते हैं। ये पार्ट फोर ए है और इसका आर्टिकल है फिफ्टी वन ए। नेक्स्ट जो फिफ्थ पार्ट है वो बहुत ही बड़ा पार्ट है, यूनियन गवर्नमेंट, जो संघ की सरकार है उसके तीन स्तंभ हैं, तीन पिलर्स हैं, एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेटिव एंड जुडिशरी। तो एग्जीक्यूटिव का आर्टिकल 52 से 78 है, लेजिस्लेटिव का आर्टिकल 79 से 122 है, आर्टिकल नंबर 123 में ऑर्डिनेंस पावर ऑफ प्रेसिडेंट है, अध्यादेश, अध्यादेश की शक्ति है राष्ट्रपति की, और आर्टिकल 124 से 47, 147 ये जुडिशरी है। तो बाकी के जो तीन आर्टिकल, चार आर्टिकल बच गए वो कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल का है, आर्टिकल 148 से 51 तक। तो ये है आपका पार्ट फाइव।
पार्ट सिक्स में है द स्टेट गवर्नमेंट, राज्य की सरकारें, इसमें भी वही फिर एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेटिव, जुडिशरी का अलग अलग है, 152 से लेकर 238 तक। इसके बाद है यूनियन टेरिटरीज के लिए अलग पार्ट है, पार्ट एट। पार्ट सेवन जो है वो डिलीटेड है। उसके बाद नेक्स्ट है पार्ट एट, पार्ट डिलीटेड का मतलब अभी उसमें कुछ है नहीं, पार्ट सेवन तो है लेकिन उसमें कुछ भी है नहीं पार्ट सेवन में। पार्ट एट में है द यूनियन टेरिटरीज, ये आर्टिकल नंबर 239 से 242 है। पंचायत, पंचायत ये बाद में इसमें सब्जेक्ट्स तो ऐड बाद में किए गए, लेकिन पार्ट नाइन में पहले खाली था, बाद में ये seventy third constitutional amendment act 1992 से इसको ऐड किया गया पंचायती सिस्टम को, और seventy fourth constitutional amendment act 1992 से म्युनिसिपैलिटीज़ को ऐड किया गया, इसमें एक और पार्ट अलग से जोड़ा भी गया। और बाद में कोऑपरेटिव सोसाइटी ये आपका एटी सिक्स्थ सी ए ए 2002 के आधार पर इसमें कुछ प्रोविजंस ऐड किए गए थे और बाकी के कुछ प्रोविजंस बाद में भी ऐड किए गए इसमें, ठीक है। तो आर्टिकल 243 टू 243 ओ पंचायत, 243 पी से लेकर 243 जेड जी तक ये म्युनिसिपैलिटीज, 243 जेड एच से लेकर 243 जेड टी तक ये कोऑपरेटिव सोसाइटी, जिसको हिंदी में कहते हैं सहकारी समिति, ठीक है। इसके बाद हम जो पार्ट 15 है, पार्ट 15 है ये है इलेक्शंस के बारे में कि भारत में इलेक्शन किस तरह से होंगे, कितने साल के बाद होगा, इलेक्शन करवाने वाली संस्था कौन सी होगी, जैसे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, ये आपका लोकसभा या विधानसभा या प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट का इलेक्शन होता है, ये सारा कंडक्ट करती हैं। तो ये आपका पार्ट 15 में है, जो जो इंपॉर्टेंट पार्ट है वही मैं डिस्कस कर रहा हूँ। पार्ट 18 में है इमरजेंसी प्रोविजंस, जो आर्टिकल 352 से लेकर 360, इसमें चार-चार के गैप पे बहुत सारे इमरजेंसी के प्रोविजंस हैं। जैसे फॉर एग्जांपल जब नेशनल इमरजेंसी लगाया जाता है वो आपका आर्टिकल नंबर 352 में है, कौन सा, नेशनल इमरजेंसी। और आर्टिकल नंबर 356 में है आपका स्टेट इमरजेंसी, स्टेट इमरजेंसी है आर्टिकल नंबर 356 में। और आर्टिकल नंबर 360 में है आपका फाइनेंशियल इमरजेंसी, वित्तीय आपातकाल, ये आर्टिकल नंबर 360 में है। इसके बाद अगर हम शेड्यूल की बात करें तो शेड्यूल भारत के संविधान में 12 शेड्यूल हैं। शेड्यूल नंबर 1 में है list of states and UTs, schedule number 2 में है salaries of president, जजेस and CAG, controller and auditor general, उनकी सैलरीज के बारे में है। जो शेड्यूल थर्ड है अपना, उस शेड्यूल थर्ड में है oath and affirmation of elected official including जजेस, सबके शपथ पत्र जो है वो कहाँ लिखा हुआ है, शेड्यूल थर्ड में। शेड्यूल जो फोर है वो allocation of seats in Rajya Sabha की अलग अलग राज्य से कितने राज्यसभा के सदस्य होंगे, ये आपका शेड्यूल फोर में मेंशन्ड है। शेड्यूल फाइव में है administration of schedule areas and tribes, schedule areas and tribes. देखिए क्या है कि बहुत सारे शेड्यूल एरियाज और ट्राइब्स हैं जिनके अपने काउंसिल्स हैं, भारत में बहुत सारे ट्राइबल एरियाज हैं, ट्राइबल पीपल हैं, उनके लिए हमें कुछ अलग से प्रोविजन करने की ज़रूरत है, तो इसलिए एडमिनिस्ट्रेशन ने एडमिनिस्ट्रेशन को अलग तरीके से अपॉइंट किया गया है। तो पार्ट फाइव शेड्यूल फाइव में है ऐसा। शेड्यूल सिक्स में है, ये चार स्टेट्स के लिए है, असम, मिजोरम, मेघालय और त्रिपुरा। सेम शेड्यूल फाइव के जैसा ही है, लेकिन चार स्टेट्स के लिए ये अलग से है, ठीक है। शेड्यूल सेवन में है जो union list, state list, concurrent list में जो वर्टिकल पावर डिस्ट्रीब्यूशन की बात कर रहा था, वो शेड्यूल सेवन से ही अपने को देखने को मिलता है कि सबके अधिकार क्षेत्र, सबका जो जुरिस्डिक्शन है वो अलग-अलग है। शेड्यूल एट में है ऑफिशियल एंड रिकॉग्नाइज्ड लैंग्वेजेस, इसके तहत ट्वेंटी टू लैंग्वेज को रिकॉग्नाइज किया गया है। उसके बाद नाइन, टेन, इलेवन, ट्वेल्व ये बाद में ऐड किए गए। नाइन्थ लैंड रिफॉर्म्स के तौर पे लाया गया। टेंथ को एंटी डिफेक्शन लॉ के तौर पे लाया गया कि दल बदल कानून, जैसे कोई व्यक्ति अगर चुनाव जीतता है, जीतने के बाद अगर किसी दूसरे पार्टी में चला जाता है तो उसकी सदस्यता चली जाती है। पंचायती राज, ये अलग से भी पढ़ेंगे, पंचायती राज पूरा का पूरा ये शेड्यूल इलेवन में है और शेड्यूल ट्वेल्व में है म्युनिसिपैलिटीज। तो ये आपका एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन मैंने दिया कि आने वाले पॉलिटी की क्लासेस में मैं आपको क्या-क्या पढ़ाने वाला हूँ। तो मेनली हमारा फोकस कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर रहेगा, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आज के इंट्रो पार्ट में बस इतना ही। आप हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मेरा उत्साह इसी तरह से बना रहे और आपको फ्री में क्वालिटी एजुकेशन मिलता रहे। Thank you so much.